Hi friends, UP Ka Tadka channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बंगाली Arbi की बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी। ये खाने में इतनी टेस्टी होती है कि आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। और ये रेसिपी बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो फिर चलिए सूखी बंगाली Arbi की sabzi बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ली है 500 ग्राम बंगाली Arbi. इस Arbi को छीलने से पहले हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें अपने हाथों पर सरसों का तेल अच्छे से लगा लेना है। अगर आप अपने हाथों पर ऑयल नहीं लगाएंगे तो आपके हाथों में खुजली होने लगेगी, जो आपको बहुत ही परेशान करेगी। तो मैंने हाथों पर ऑयल को अच्छे से लगा लिया है। अब हम चाकू की सहायता से इसके आगे के हिस्से को कट कर लेंगे। मैंने इस पोर्शन को थोड़ा सा ज़्यादा कट किया है क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड होता है। और इसी तरह से हम इसके पीछे वाले भाग को भी कट कर देंगे। अब हम चाकू की सहायता से इसको छील लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको छील लिया है। अब हम चाकू की सहायता से इसको गोल गोल पीस में कट कर लेंगे। फिर इनको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो ये देखिए, Arbi को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इनको एक कुकर में डाल लिया है। इनको पानी में अच्छे से धुल लिया था। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी हम डालेंगे आधा छोटी ग्लास और इसको मीडियम फ्लेम पर दो से तीन सीटी आने तक पकाएंगे। दो से तीन सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर की गैस को आराम से निकलने देंगे। तो आप देख सकते हैं कि बंगाली घुइयाँ हमारे कितने अच्छे से उबल गई हैं। अब हम एक पैन में एक बड़ी चम्मच सरसों का तेल लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इनको आधा मिनट तक भूनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा साइज़ का प्याज, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और प्याज को हम हल्का गोल्डन होने तक भूनेंगे। तो प्याज हमारा हल्का गोल्डन हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल की हुई Arbi और Arbi को हम मैश करते हुए मिलाएंगे। हम इनको इस तरीके से प्रेस करेंगे जिससे ये अच्छे से मैश हो जाएं। अगर आपकी Arbi उबालते समय टाइट रह गई हैं तो आप इसमें एक दो सीटी और लगा सकते हैं। तो मेरी तो Arbi अच्छे से मैश हो गई हैं। अब हम इनको लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। तो Arbi का मिक्सचर हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इतना मिक्सचर लेंगे और इसको गोल करेंगे और इसको इस तरीके से प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से हम सारे मिक्सचर के गोल पीसेस बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम एक पैन में दो बड़ी चम्मच सरसों का तेल लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच अजवाइन और साथ में डालेंगे आधा छोटी चम्मच सफ़ेद तिल और दोनों चीज़ों को आधा मिनट के लिए हम भूनेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती है, बस इसको डालने से सब्जी का कलर अच्छा आता है। और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम तैयार Arbi को इसमें फ्राई करेंगे। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम को हमें धीमा ही रखना है और धीमी आंच पर हम इनको चार से पाँच मिनट तक एक साइड में फ्राई करेंगे। चार से पाँच मिनट के बाद हम इनको पलट देंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितनी क्रिस्पी लग रही हैं। ये देखने में जितनी अट्रैक्टिव लग रही हैं, खाने में भी उतनी टेस्टी होंगी। तो चार से पाँच मिनट हो गए हैं, ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक गई हैं। आप इस बंगाली Arbi की sabzi को गर्मा गर्म चपाती के साथ सर्व करें, लोग आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।